नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, आपको समझाता है India से export कैसे करें, India में इंपोर्ट कैसे करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने हैं, कैसे मार्केटिंग करनी है, कैसे बायर फाइंडिंग करके आपको जो है इंटरनेशनल मार्केट में आपका प्रोडक्ट सेल करना होता है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी जो है आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाती है। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं मुरादाबाद से पीतल के handicraft export करने के बारे में। मुरादाबाद जो है यूपी की एक पीतल नगरी है, जिसको पीतल नगरी के नाम से भी जाना जाता है। और brass के जो प्रोडक्ट है, brass के जो handicraft है, यहाँ से काफ़ी अच्छी मात्रा में export किए जाते हैं। तो इसके बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एंड तक देखें, जिससे आपको समझ में आए। अगर आप मुरादाबाद यूपी से हैं और आप भी handicraft export business करना चाहते हैं, चाहे वो handicraft किसी भी प्रोडक्ट का बना हो, तो आप अगर उसका export करना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखें, जिससे कंप्लीटली आपको समझ में आए तो India से handicraft का export कैसे किया जा सकता है, और अगर आप मुरादाबाद से हैं तो brass handicraft का export किस तरीके से किया जाएगा, किन कंट्रीज में किया जाएगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट बनाने पड़ेंगे, और इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी जो है आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एंड तक देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, मुरादाबाद जो है उसको पीतल की नगरी कहा जाता है, मतलब brass सिटी के नाम से भी इसको जाना जाता है, जहां पे brass के काफ़ी सारे प्रोडक्ट, काफ़ी सारे handicraft जो है यहाँ से बनाए जाते हैं। तो handicraft के अंदर अगर India में बात की जाए तो करीब करीब मुरादाबाद की 40 से 50 फीसदी हिस्सेदारी है, जहां से इसी तरीके का handicraft export होता है और विदेशों में export होता है। करीब करीब 50 से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर जो है मुरादाबाद export करता है। बहुत सारी कंट्रीज़ में जो है इनके प्रोडक्ट्स की डिमांड रहती है। अगर मुरादाबाद में export यूनिट की बात करी जाए तो 600-700 से ज़्यादा एक्सपोर्टर हैं जो वहां से आपके handicraft आइटम्स का export करते हैं और करीब करीब 4500 करोड़ रुपए की रेवेन्यू जनरेट करते हैं, मतलब इससे ज़्यादा रेवेन्यू जो है वो जनरेट करते हैं साल भर में export करके। तो इतनी बड़ी इंडस्ट्री है जहां से पूरे वर्ल्ड के अंदर जो है export किया जा रहा है, brass के प्रोडक्ट के handicraft आइटम्स का जो है export किया जा रहा है। तो अगर आप भी इस बिजनेस में आना चाहते हैं और आप यूपी के आसपास से और आप brass प्रोडक्ट का handicraft का export करना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं कनेक्टिंग India Exim Solution के साथ, जिसमें हम आपको सिखाते हैं कि किस तरीके से India से export business शुरू किया जाए। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि मुरादाबाद जो है 50 से ज़्यादा कंट्रीज के अंदर अपने handicraft आइटम को export करती है। इसके अलावा भी काफ़ी सारी गल्फ कंट्रीज है, कनाडा में हमारा अच्छा export है, यूके के अंदर अच्छा export है, फ्रांस में अच्छा export है हमारा। तो काफ़ी सारी यूरोपियन कंट्रीज में जो है आप इस प्रोडक्ट को export कर सकते हैं। अगर मेजर इंपोर्टिंग कंट्रीज की बात करें जो मुरादाबाद से brass आइटम का इंपोर्ट करती है, तो उनमें सबसे पहले पायदान पे आता है आपका यूएसए, उसके बाद आपका जर्मनी है, यूके है, कनाडा है, फ्रांस है, Italy, Belgium, Denmark, Dubai, कुवैत, कतर, ओमान और काफ़ी सारी गल्फ कंट्रीज़ के अंदर भी जो है आप इस प्रोडक्ट को export कर सकते हैं। बाकी आप नियर बाई कंट्रीज़ में भी इस प्रोडक्ट को export कर सकते हैं। कई सारी चाइना में भी अपना brass प्रोडक्ट जो है अभी इंपोर्ट किया जाने लगा है। उसके अलावा सारी यूरोपियन यूनियन की जो कंट्रीज़ है उनके अंदर भी आप brass प्रोडक्ट का जो है export कर सकते हैं, brass handicraft का export जो है कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में भी इसकी अच्छी खासी डिमांड रहती है। तो ऐसे काफ़ी सारी कंट्रीज़ है जिनके अंदर आप जो है brass प्रोडक्ट का export करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। और handicraft के अंदर अगर प्रॉफिट मार्जिन की बात की जाए तो दोस्तों, तो इसमें दो सौ से तीन सौ परसेंट तक भी आपको handicraft में प्रॉफिट मार्जिन देखने को मिलता है कि अगर आपका हजार रुपए का प्रोडक्ट है वो आराम से आपका दो हजार रुपए में बिक जाता है, दस हजार का प्रोडक्ट है वो आराम से पंद्रह से बीस हजार रुपए में बिक जाता है। हमने देखा है कि काफी अच्छा जो handicraft के अंदर हंड्रेड परसेंट, टू हंड्रेड परसेंट तक भी मार्जिन जो है handicraft प्रोडक्ट में देखने को मिलता है। कई बार क्या है, कई सारे कस्टमाइजेशन जो है बायर की तरफ से इस प्रोडक्ट में कराए जाते हैं। बायर को कुछ स्पेसिफिक डिजाइन चाहिए होती है, वो एक्सपोर्टर्स बना के देते हैं उनको, उसी तरीके से डिजाइन करके देते हैं। उसके लिए मुंह मांगा दाम जो है बायर की तरफ से आपको मिल जाता है। जो भी आप अपना कोटेशन देते हैं, प्राइसिंग देते हैं, वो प्राइसिंग आपको जो है बायर से मिल जाती है। तो handicraft प्रोडक्ट को export करने में यही फायदा है कि आपको इसमें हंड्रेड परसेंट मार्जिन मिलता है। बहुत अच्छे प्रोडक्ट हैं handicraft प्रोडक्ट्स को आप चेकआउट करें, मुरादाबाद से आप चेकआउट करें, कई सप्लायर वहां पे नाइन हंड्रेड से ज़्यादा यूनिट से जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग करती है मुरादाबाद में, और कई सारी गवर्नमेंट ने उसको स्पेशल इकोनॉमिकल जोन भी वहाँ बनाया हुआ है, जिससे वहाँ पे काफ़ी सारे लोग export कर पा रहे हैं, काफ़ी सारे बेनिफिट उठा पा रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश जो है काफ़ी सपोर्ट कर रही है वहाँ के लोगों को export करने के लिए। तो अगर आप कहीं से भी हो India में, तो और अगर आप मुरादाबाद से export करना चाहते हैं पीतल के प्रोडक्ट आप वहीं से खरीदें, खरीद के जो है आप वर्ल्ड में कहीं पे भी उनको export कर सकते हैं। और handicraft export करने के मैं कुछ आपको फायदे बता देता हूं। पहला फायदा तो यही है कि handicraft जो है कम बजट में भी स्टार्ट किया जा सकता है। अगर आपके पास दो लाख पांच लाख रुपए हैं और आप उनसे स्टार्ट करना चाहते हैं बिजनेस, तो handicraft के प्रोडक्ट जो है आप export कर सकते हैं। handicraft के अंदर इन्वेस्टमेंट कम है, handicraft के अंदर क्वांटिटी भी कम आपकी जाती है, तो आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं लग रहा है, ज़्यादा पैसा नहीं लग रहा है। दो पीस तीन पीस का भी आप export कर सकते हैं, बाय कुरियर भी कर सकते हैं, बाय एयर भी कर सकते हैं। ये भी आपको उसमें बेनिफिट देखने को मिलता है। तीसरा बेनिफिट आपका ये रहता है कि इसके अंदर आपको एडवांस पेमेंट आ जाता है, एडवांस पेमेंट आपको मिल जाता है दोस्तों। handicraft जब भी आप export करेंगे तो आपको हमेशा एडवांस पेमेंट मिलेगा, क्योंकि उसके बाद ही प्रोडक्ट बनाया जाता है और इस बात को भी जो है बायर अच्छी तरीके से समझता है। तो handicraft या किसी भी तरीके के handicraft को export करने में आपको एडवांस पेमेंट हमेशा मिल जाता है। और जो नेक्स्ट इसका बेनिफिट है वो है हाई प्रॉफिट मार्जिन, मतलब इसके अंदर मार्जिन बहुत हाई है। जैसा मैंने बताया आपको सौ दो सौ परसेंट तक भी मार्जिन आपको देखने को मिलता है। ये प्रोडक्ट डबल में आपका बिक जाता है। तो आप handicraft प्रोडक्ट्स में आपने अलग अलग तरीके के डिजाइन बनाए, कस्टमाइज करें प्रोडक्ट्स को, brass आइटम्स को कस्टमाइज करें। और ऐसा नहीं कि ये इंडस्ट्री हमेशा नई रहती है, तो जैसे आप अलग अलग जितनी जितनी डिजाइन बनाए जाएंगे अपने प्रोडक्ट से, brass आइटम की जो भी नई नई डिजाइन बनाए जाएंगे वही आपकी फॉरेन मार्केट में बिकने लग जाएगी। तो आपको इस प्रोडक्ट में हमेशा कुछ नया देखने को मिलता है, हमेशा कुछ नई डिजाइन और पैटर्न देखने को मिलती है और आप उस प्रोडक्ट को डिजाइन को बेच के अच्छा खासा पैसा जो है फॉरेन मार्केट से कमा सकते हैं। तो ये तो कुछ बेनिफिट जो आप इस बिजनेस से कमा सकते हैं या इस बिजनेस में आके आप जो है उनका फ़ायदा उठा सकते हैं। उसके अलावा गवर्नमेंट भी जो है आपको काफ़ी अच्छा ड्रॉबैक इसमें देखने को मिल जाता है। तो brass handicraft आइटम के ऊपर आपको more than two percent, two point twenty to two point fifty percent तक भी आपको जो है ड्रॉबैक देखने को मिलता है। तो गवर्नमेंट भी आपको बहुत अच्छा इंसेंटिव, बहुत अच्छा ड्रॉबैक इसमें प्रोवाइड कराते हैं। मतलब आपके अगर पाँच लाख की इनवॉइस है तो आपको आराम से इसमें दस से पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से भी आपको इसमें एडिशनल बेनिफिट देखने को मिलता है। अगर आप इस तरीके से कई सारे कंटेनर्स अगर export कर देते हैं महीने में तो काफ़ी अच्छा बेनिफिट जो है गवर्नमेंट से आपको निकल के आता है। तो आप इस प्रोडक्ट को export कर सकते हैं, बहुत अच्छा बेनिफिट जो है handicraft प्रोडक्ट्स में आपको मिलता है, चाहे वो brass के हों या कोई भी हैंडमेड आइटम हो, उसको export करने में गवर्नमेंट भी बहुत अच्छा आपको सपोर्ट करती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर आप मुरादाबाद से हैं या यूपी से हैं या India के किसी भी हिस्से से हैं और आप export करना चाहते हैं handicraft product, brass item, brass के handicraft प्रोडक्ट, तो उनके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने रहेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आप एक जीएसटी रजिस्ट्रेशन आप अपना कराते हैं, उसके बाद जो है आपको बैंक से एडी कोड लेटर लेना रहता है, साथ में आपको import export कोड बनाना रहेगा। Import export के बाद जो है आप handicraft export प्रमोशन काउंसिल का इसमें सर्टिफिकेट ले सकते हैं, आरसीएमसी आप ले सकते हैं, फीओ की भी मेंबरशिप आप इसमें ले सकते हैं। इसके बाद जो है आपका परफॉर्मा इनवॉइस बनता है, कमर्शियल इनवॉइस है, शिपिंग बिल फाइलिंग है, सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन है, ये सारे डॉक्यूमेंट आपके बनेंगे। अगर आपका वुडन बॉक्स में पैकेजिंग होकर जा रहा है कोई भी handicraft आइटम तो उसके लिए फ्यूमिगेशन सर्टिफिकेट भी आपको लगेगा, साथ में आपका बिल ऑफ लेडिंग बनता है। तो ये कुछ सर्टिफिकेट होते हैं, ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन है जो आपको इसमें करना पड़ेगा। ज़्यादा डॉक्यूमेंट आपको इसमें नहीं लगते हैं, आराम से जो है आप इस प्रोडक्ट को export कर सकते हैं। अगर हम प्रोसीजर की बात करें कि आप यूपी से हैं या कहीं से भी किस तरीके से इसका export किया जाएगा, तो अगर आपको सबसे पहले अगर आपका प्रोडक्ट export करना है तो पहले प्रोडक्ट की नॉलेज आपको कंप्लीट होनी चाहिए और प्रोडक्ट की नॉलेज के साथ साथ आपको export की नॉलेज भी होनी चाहिए कि किस तरीके से बायर बनाया जाता है, किस तरीके से बायर फाइंड किया जाता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको कौन से स्टेज पे बनाने हैं, किस तरीके से मार्केटिंग करनी है, पेमेंट कैसे लेना है, शिपिंग कैसे करना है। तो अगर आपको सीखना है कंप्लीटली export import तो हम लेके आए हैं आपके लिए ऑनलाइन सेवन डेज का ट्रेनिंग सेशन जो आप घर बैठे सीख सकते हैं, export import कमा सकते हैं काफी अच्छा पैसा इस प्रोडक्ट को export करके, और आप ज्वाइन कर सकते हैं थ्री डेज का offline session in Kota Rajasthan. तो आप कोटा में भी आके ऑफलाइन ट्रेनिंग ले सकते हैं या आप घर पे बैठ के भी सात दिन की ऑनलाइन ट्रेनिंग ले सकते हैं, जिसमें मैं आपको प्रैक्टिकल वे में सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप India से handicraft प्रोडक्ट या किसी भी अन्य प्रोडक्ट का export कर सकते हैं। हम कैसे बायर बनाते हैं, मैं क्या प्रोडक्ट export करता हूं, उसका बायर कैसे बनाता हूं, ये भी प्रैक्टिकली और लाइव आपको जो है दिखाया जाता है, और बायर से कैसे बातचीत की जाती है ये भी आपको हमारी ट्रेनिंग के अंदर समझाया और बताया जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों आप सीख सकते हैं export import business. जब आप export import business सीख लेंगे उसके बाद आपको फर्म का नाम डिसाइड करना है, उसका जीएसटी लेना है, import export कोड आप बनाए, करंट अकाउंट अपना ओपन करा लें, आरसीएमसी रजिस्ट्रेशन आपको कराना है, उसके बाद आपको आइस गेट का रजिस्ट्रेशन कराना है, पोर्ट रजिस्ट्रेशन कराना होता है, सीएचए अपॉइंट करना होता है जिस भी बॉर्डर या एयरपोर्ट से आप export करने जा रहे हैं, और सीएचए से उसके कोटेशन लेके रखें। आपका जो भी प्रोडक्ट रहेगा उसका साइजेस, पैकेजिंग साइजेस वगैरह के अकॉर्डिंगली आप जो है सीएचए से कोटेशन लें।
बायर को अपनी प्राइस बना के दें, बायर ढूंढने की कोशिश करें, डिफरेंट डिफरेंट पोर्टल से बायर मिलता है, ऑनलाइन मार्केटिंग करके बायर मिलता है, आप ट्रेड फेयर विजिट करके बायर बना सकते हैं, सोशल मीडिया के थ्रू बायर बना सकते हैं, या आप हमसे बायर का डेटा लेके भी बायर बना सकते हैं। हम भी आपको brass प्रोडक्ट जो इंपोर्टर है उनका डेटा, एग्जैक्ट डेटा जो है आपको प्रोवाइड कराते हैं, तो उसके लिए भी आप हमें स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ में दोस्तों जब आपको बायर मिल जाता है, बायर को प्राइस दें, उससे पेमेंट अपना डलाएं, उसके बाद जो है आप यहाँ से export कर दें और export के जितने भी डॉक्यूमेंट आपके पास आए वो फिर आपको बायर को कुरियर कर देना है। इस तरीके से दोस्तों आप export करते हैं, export का पूरा प्रोसीजर इस तरीके से कंप्लीट होता है। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.